Hello everyone, welcome to the class. तो आज हम रिवाइज करने जा रहे हैं और एक नया chapter plus two second year CHSE board का। तो आज का हमारा चैप्टर का नाम है IT applications. तो आज के क्लास में हम क्या करेंगे, IT applications चैप्टर के वो सारे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, सारे टॉपिक्स को रिवाइज करेंगे, जो सारे टॉपिक्स इस बार सेशन 2020-21 में second year CHSE board exam में आने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। जैसे कि आज के क्लास का हमारा फर्स्ट टॉपिक है E-business. तो ये E-business क्या है, E-business का डेफिनेशन पहले हम डिसाइड करते हैं या फिर डिस्कशन करते हैं। E-business का फुल फॉर्म क्या है? E-business का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस। ओके, तो इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस हम किसको बोलते हैं? तो online presence of business is known as electronic business. कोई भी बिजनेस अगर हम ऑनलाइन के थ्रू या फिर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के थ्रू करते हैं तो उस तरह के बिजनेस को हम बोलते हैं ऑनलाइन बिजनेस और इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस। ओके, सो पता चला क्या है e business? E business is the online presence of business और e business is the business which is done through electronic devices. तो ये जो E-business है ये नॉर्मल बिजनेस की तरह है, बट दोनों के बीच डिफरेंस ये है कि नॉर्मल बिजनेस हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के थ्रू नहीं करते, बट E-business जो है वो ऑनलाइन के थ्रू इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के थ्रू हम करते हैं। और कोई भी बिजनेस हो, चाहे वो ऑनलाइन बिजनेस हो या फिर ऑफलाइन बिजनेस हो, कोई भी बिजनेस सेलिंग एंड बाइंग तक लिमिटेड नहीं होता। सेलिंग एंड बाइंग के अलावा बिजनेस में और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे कि कस्टमर के साथ कैसे प्रॉपर रिलेशनशिप मेंटेन रखा जा सके, एम्प्लॉइज जो भी काम कर रहे हैं उनको कैसे प्रॉपर वे में मैनेज किया जा सके, बिजनेस कैसे ज्यादा से ज्यादा ग्रो करे, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कैसे हम कमा सकें, किसी भी कंपनी के साथ अगर हम पार्टनरशिप कर रहे हैं तो पार्टनरशिप उनके साथ कैसे प्रॉपरली मेंटेन होके रहे, ये सारी चीजों को भी हमें बिजनेस में क्या करना पड़ता है, मेंटेन करके रखना पड़ता है। तो ये जो सेलिंग एंड बाइंग है बिजनेस का, उसको हम बोलते हैं external process of the business. कोई भी बिजनेस का एक्सटर्नल प्रोसेस क्या है, सेलिंग एंड बाइंग, और बाकी इंटरनल प्रोसेस क्या है कि कितना प्रॉफिट हो रहा है, जो एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं उनको प्रॉपरली कैसे मैनेज किया जा सके, जो कस्टमर्स हमारे साथ लिंक्ड हैं उनके साथ कैसे प्रॉपर रिलेशनशिप मेंटेन किया जा सके, बिजनेस कैसे प्रॉपरली ग्रो किया जा सके, ये सारे इंटरनल प्रोसेसेस हैं। और external processes means online selling and buying. जो हम ऑनलाइन के थ्रू सेलिंग करते हैं, बाइंग करते हैं, वो है हमारा एक्सटर्नल प्रोसेस, और उसके अंदर जो इंटरनल प्रोसेसेस होते हैं वो हैं जैसे कि कितना प्रॉफिट हुआ, बिजनेस कैसे ग्रो करेगा, कस्टमर के साथ कैसे रिलेशनशिप मेंटेन करें, एम्प्लॉइज कैसे प्रॉपरली मैनेजमेंट करके एम्प्लॉइज को कैसे प्रॉपर वे में मैनेज करके रखें, ये सारे चीजों को भी बिजनेस में ध्यान दिया जाता है। मतलब सिंपल तरीके से हम बोल सकते हैं E-business के थ्रू हम both external and internal process को प्रॉपरली मैनेज करते हैं और मैनेज करके बिजनेस को प्रॉपर वे में हम कर सकते हैं। तो E-business करने की जरूरत ही क्या पड़ी? नॉर्मली तो हम बिजनेस कर सकते थे, E-business या फिर ऑनलाइन बिजनेस करने की मेन इंटेंशन ये है कि हम क्या कर सकें, कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सकें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच के हमारे बिजनेस को होल वर्ल्ड, होल वर्ल्ड में हर तरफ स्प्रेड करके कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हम कमा सकें, इसीलिए ये बिजनेस निकाला गया। ओके, तो E-business क्या है तो पता चल गया। Online presence of business is known as, known as e-business, जहाँ पे सेलिंग एंड बाइंग तक हमारा बिजनेस लिमिटेड नहीं होता। सेलिंग एंड बाइंग के अलावा customer relationship, employee management, business growth, partnership management as a different type of concept के ऊपर भी हमें ध्यान देना होता है जब भी हम बिजनेस करते हैं। तो, तो business both internal and external process को मैनेज करता है E-business. ऑनलाइन के थ्रू हम जो भी बिजनेस करते हैं वो both internal and external process को प्रॉपर वे में मैनेज करता है और हमें एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है जिसके द्वारा हम ऑनलाइन के थ्रू होल वर्ल्ड के कस्टमर के साथ कनेक्ट हो सकते हैं और कनेक्ट होके ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट को सेल करके ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हम कमा सकते हैं। तो अभी हम देखेंगे कि features of E-business, E-business क्या-क्या फीचर या फिर क्या-क्या फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है। ओके, तो उसके बारे में अभी हम डिस्कशन करते हैं कि what are the different type of features of E-business. तो E-business हमें क्या-क्या फीचर या फिर क्या-क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। जैसे कि हम नॉर्मली अगर कोई बिजनेस कर रहा है तो वो अपना बिजनेस कितना टाइम तक ओपन करेगा, कोई एक लिमिटेड टाइम तक, या तो सुबह से, अ, से छह बजे से शुरू करके रात को दस बजे तक, सुबह के नौ बजे से शुरू करके रात के दस बजे तक, ऐसे लिमिटेड टाइम तक ही वो अपने बिजनेस सर्विस को हमें प्रोवाइड कर सकता है। बट अगर हम कोई बिजनेस ऑनलाइन के थ्रू करते हैं तो E-business हमें ट्वेंटी फोर सेवन दिन रात हमेशा सर्विस प्रोवाइड कर सकता है। जब चाहे तब हम क्या कर सकते हैं, E-business से इंटरनेट के माध्यम से सर्विस को यूज कर सकते हैं। ओके, E-business हमें जो भी सर्विस प्रोवाइड करता है वेबसाइट के थ्रू प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, हम घर बैठे क्या कर सकते हैं, इजीली उस पर्टिकुलर E-business ऑर्गेनाइजेशन से जो भी सर्विस पाना चाहते हैं उस तरह का सर्विस इजीली हम पा सकते हैं। उसके बाद E-business हमें क्या करता है, फास्टर एक्सेस फैसिलिटी प्रोवाइड करता है as compare to normal business organisation. जैसे कि सपोज आप एक दुकान में जाते हो तो उस दुकान में अगर पचास लोग हैं तो अगर आप चालीस नंबर में हो तो आपको वेट करना पड़ेगा, आपको फैसिलिटी या फिर सर्विस वो प्रोवाइड करने तक आपको इंतजार करना पड़ेगा। बट E-business के थ्रू लाखों लाखों लोगों को क्या किया जा सकता है, साइमल्टेनियसली सर्विस इजीली कम टाइम में प्रोवाइड किया जा सकता है। ये भी एक तरह का फीचर है जो कि E-business प्रोवाइड करता है। और क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, एफएक्यू। एफएक्यू मतलब फ्रीक्वेंटली अगर हमें कोई भी प्रोडक्ट के बारे में कुछ क्वेरी करना है, कुछ ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना है, उसके बारे में हमें कुछ पता नहीं है, तो वहां पे वो हमें एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है जिसको हम बोलते हैं एफएक्यू। एफएक्यू मतलब फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन।
जहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, जिस भी तरह का डाउट हमारे माइंड में आता है एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेके, हम क्या कर सकते हैं, फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस वहाँ पे पूछ सकते हैं, जो क्वेश्चन का आंसर एक लिमिटेड टाइम के अंदर एज ए रिजल्ट या फिर एज ए रिस्पॉन्स हमारे पास आ जाता है, जिसके द्वारा हमारा जो भी डाउट होता है एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेके वो इजीली हमारा क्लियर हो जाता है। ये फैसिलिटी या फिर ये फीचर भी हमें प्रोवाइड करता है E-business. उसके साथ साथ E-business हमें different type of online store provide करता है, जैसे कि अमेजन, फ्लिपकार्ट, ईबे, शॉपक्लूज, ऐसे different type of online stores हैं जो कि हमें E-business क्या करता है, प्रोवाइड करता है। ओके, E-business और क्या फीचर और क्या फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है कि हम कहीं पे भी हो, हम घर पे कहीं पे भी हो, किसी भी वक्त हो, जब जब चाहे तब हम क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हैं घर बैठे अपने कंफर्टेबल सिचुएशन में। ये फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है। उसके साथ साथ जैसे कि आप कोई दुकान में जाते हो, दुकान वाला दुकान वाला याद रखता है क्या कि आपको किस तरह का प्रोडक्ट ज्यादा पसंद है, किस तरह का प्रोडक्ट ज्यादा पसंद नहीं है? नहीं, तो उसके पास जिस तरह का प्रोडक्ट है वो उसी तरह का प्रोडक्ट आपको क्या करता है, डिस्प्ले कराता है, शो कराता है, दिखाता है दुकान में। बट अगर आप E-business के थ्रू कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हो तो वो क्या करता है, आपका चॉइस क्या है, आप किस तरह के प्रोडक्ट को ज्यादा प्रीफर करते हो, उन सारे चीजों को, उन सारे इंफॉर्मेशन को वो ट्रैक करके रखता है या फिर स्टोर करके रखता है, जिसके वजह से आप फ्यूचर में कभी भी अगर अगेन वही सेम E-business ऑर्गेनाइजेशन को ऑनलाइन के थ्रू विजिट करते हो तो जिस तरह का प्रोडक्ट आप ज्यादा प्रीफर करते हो उसी तरह का प्रोडक्ट वो आपको फ्रंट स्क्रीन में डिस्प्ले कराएगा, जिसके वजह से आप जिस तरह का प्रोडक्ट ज्यादा पसंद करते हो उस तरह के प्रोडक्ट को आपको ज्यादा से ज्यादा सर्च करना नहीं पड़ेगा। बिना ज्यादा सर्च किए उस तरह का प्रोडक्ट आप इजीली क्या कर सकते हो, अपने पास अपने वेबसाइट में इजीली देख के खरीद भी सकते हो। ओके, तो पता चला क्या क्या different type of feature provide करता है ये बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। 24/7 दिन रात सर्विस प्रोवाइड कर सकता है, वेबसाइट के थ्रू सर्विस प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हमें प्रोवाइड करता है, ऑनलाइन के थ्रू प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं घर बैठे। उसके बाद हमें फास्टर एक्सेस प्रोवाइड करता है क्लाइंट को, जैसे कि एक बार में लाखों लाखों कस्टमर्स क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। उसके साथ हमें एफएक्यू, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन वाला फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हम जब चाहें तब जिस तरह का क्वेश्चन चाहें उसी तरह का क्वेश्चन हम पूछ सकते हैं। उसके साथ हम घर बैठे जब चाहें, जहां से चाहें, जैसे चाहें वैसे हम क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये है डिफरेंट टाइप ऑफ फीचर या फिर डिफरेंट टाइप ऑफ फैसिलिटी जो कि हमें E-business ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड करता है। अभी आते हैं types of E business. What are the different type of E business? तो क्या है different types of E business? जितने भी ई बिजनेसेस हैं उनको मेनली डिवाइड किया गया है दो तरह से। एक है pure play e business, okay, एक है प्योर प्ले E-business और एक है brick and click e business. और एक क्या है, brick and click e business. तो किस तरह के बिजनेस को हम प्योर प्ले E-business बोलते हैं और किस तरह के E-business को हम brick and click e business बोलते हैं। Pure play e business are the e business which has only online existence. जिस तरह के बिजनेस का सिर्फ ऑनलाइन एग्जिस्टेंस है, कोई भी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, उस तरह के बिजनेसेस को, उस तरह के E-business को हम बोलते हैं प्योर प्ले E-business. और जिस तरह के E-business का बोथ ऑनलाइन एग्जिस्टेंस भी है एंड फिजिकल एग्जिस्टेंस भी है, उस तरह के E-business को हम बोलते हैं brick and click E-business. Okay, तो जैसे कि नॉर्मली सपोज मैं एक बिजनेस शुरू करता हूं, जैसे कि मेरा कोई फिजिकल ऑफिस नहीं है, मैं घर पे प्रोडक्ट रख के क्या कर रहा हूँ, ऑनलाइन के थ्रू सेल कर रहा हूँ, तो वहां पे उस E-business को हम बोलेंगे pure play E-business। But Amazon है, फ्लिपकार्ट है, ईबे है, शॉपक्लूज है, इनका हेडक्वार्टर्स भी है, मतलब इनके ऑफिसेस भी हैं, मतलब इनका फिजिकल एग्जिस्टेंस भी है और ऑनलाइन एग्जिस्टेंस भी है। तो जिस तरह के E-business का both online existence and physical existence होता है, उस तरह के E-business को हम बोलते हैं brick and click E-business। Okay, तो पता चला E-business क्या है, डिफरेंट फीचर्स क्या है E-business की एंड डिफरेंट टाइप्स क्या है E-business के। ओके, तो अभी आते हैं next topic E-commerce। E-commerce के बारे में अभी हम क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे। ओके, ओके, तो E-commerce हम किसको बोलते हैं पहले वो जानते हैं। Online selling and buying of product और online selling and buying of goods and services is known as e-commerce. Online के थ्रू अगर हम कोई भी प्रोडक्ट मींस गुड या फिर सर्विसेज अगर सेल करते हैं या फिर बाय करते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, E-commerce। अगर सिंपल टर्म में कोई पूछे ऑनलाइन के थ्रू अगर हम कुछ भी ट्रांजेक्शंस करते हैं तो उसको हम बोल सकते हैं E-commerce। ओके, तो पता चला E-commerce क्या है। E-commerce means the online selling and buying of goods and services. तो एक बिजनेस में सेलिंग एंड बाइंग एक उसका पार्ट है, तो जबकि selling and buying E-business का एक पार्ट है तो E-commerce भी E-business का एक पार्ट है। मतलब सिंपल टर्म में हम क्या बोल सकते हैं, अगर ये एक बिजनेस है, ओके, नॉर्मली अगर ये एक बिजनेस है तो बिजनेस का एक पार्ट जो है, जो मेजर पार्ट जो है, वो मेजर पार्ट क्या है, वो मेजर पार्ट है E-commerce। ओके, कोई भी E-business का एक मेजर पार्ट क्या है, selling and buying. Selling and buying के ऊपर ही बाकी सारे चीज डिपेंड करते हैं। तो सेलिंग एंड बाइंग जो हम करते हैं ऑनलाइन के थ्रू उसको हम क्या बोलते हैं, E-commerce। सो सिंपल टर्म में हम बोल सकते हैं e-commerce is the, e-commerce is the subset of e-business. Okay, e-commerce is the subset of e-business या फिर e-business is the superset of e-commerce हम बोल सकते हैं। तो distinguish between e-business and e-commerce, e-commerce and e-business के बीच डिस्टिंग्विश करते हैं। E-business मतलब electronic business, e-commerce means electronic commerce, first point. Second is e-business means the online presence of business is known as e-business, but the online selling and buying of goods and services is known as e-commerce. Then third point, e-business mainly manages all internal and external operations या फिर processes of a business, but e-commerce only manages the external processes of a business. External processes means it only controls the selling and buying operation. It only performs the selling and buying operation of a particular business. Okay, then समझ आ गया इतना? E-business में हम क्या करते हैं, कस्टमर के साथ रिलेशनशिप मेंटेन करते हैं, एम्प्लॉय के साथ रिलेशनशिप मेंटेन करते हैं, बिजनेस कैसे ग्रोथ होगा उसके लिए ध्यान देते हैं। बट E-commerce में हम सिर्फ सेलिंग एंड बाइंग के ऊपर ही ध्यान देते हैं। तो पता चला क्या है difference E-business and E-commerce के बीच। देन आते हैं application of E-commerce. E-commerce का एप्लीकेशन मतलब E-commerce को हम कहाँ कहाँ पे यूज करते हैं। जैसे कि कोई भी यूनिवर्सिटी में आपको ऑनलाइन कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है तो वहां पे भी E-commerce का यूज हो रहा है, हम बोल सकते हैं। वो क्या करते हैं, ऑनलाइन के थ्रू हमें कोर्स सेल करते हैं, हम उसको मनी ट्रांजेक्शन करके ऑनलाइन के थ्रू प्रोडक्ट को खरीदते हैं, कोर्स को खरीदते हैं, तो वहां पे उसको हम बोल सकते हैं कि वो भी E-commerce हो रहा है। उसके बाद नेट बैंकिंग या फिर ऑनलाइन बैंकिंग में भी मनी ट्रांजेक्शन हम करते हैं तो वहां पे भी बोल सकते हैं E-commerce हो रहा है। ऑनलाइन टिकट बुकिंग, ट्रेन का टिकट बुकिंग, बस का टिकट बुकिंग, ओके, उसके बाद फ्लाइट का टिकट बुकिंग, वो भी हम बोल सकते हैं। उसके बाद और कहाँ पे यूज होता है, जैसे कि ऑनलाइन के थ्रू हम अगर कोई शॉपिंग करते हैं, कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं, तो वो भी E-commerce बोल सकते हैं। तो सिंपल टर्म में अगर बोलें कि ऑनलाइन के थ्रू अगर हम कोई भी गुड्स या फिर कोई भी सर्विसेज खरीदते हैं और खरीद के ऑनलाइन के थ्रू अगर मनी ट्रांजेक्शन हम करते हैं तो उसको हम बोलेंगे E-commerce, जो कि बिजनेस का एक पार्ट होता है। उसके बाद आते हैं features of e commerce. What are the different type of feature provided by e commerce. E commerce हमें क्या-क्या फीचर या फिर क्या-क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। तो फर्स्ट फीचर और फर्स्ट फैसिलिटी is 24/7 availability. 24/7 मतलब दिन रात हम जब चाहें तब हम क्या कर सकते हैं, सर्विस पा सकते हैं। जैसे कि ऑनलाइन शॉपिंग साइट, आप जब चाहो तब वहां से प्रोडक्ट खरीद सकते हो कि नहीं खरीद सकते हो। जैसे कि जो भी नॉर्मल दुकान में अगर जाओगे तो दिन रात जब चाहो तब वो आपको प्रोडक्ट सेल करेगा क्या? नहीं करेगा, एक लिमिटेड टाइम के अंदर ही आपको प्रोडक्ट सेल करेगा। बट E-commerce में क्या होता है, 24/7 सर्विस अवेलेबल होता है, जब चाहे तब हम क्या कर सकते हैं, सर्विस को यूज कर सकते हैं। Another feature of e commerce is cashless payment. तो यहाँ पे E-commerce के थ्रू अगर कुछ भी गुड्स, कुछ भी सर्विसेज हम खरीदते हैं तो हाथ में पैसा पकड़ के रखना कोई जरूरत नहीं है। अगर बैंक अकाउंट में पैसा है तो हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं। ओके, और क्या फीचर्स हमें प्रोवाइड करता है e commerce? Instant services. Instant services मतलब जैसे कि अगर आप एक दुकान में जाते हो, दुकान में 50 लोग खड़े हैं तो आपको सर्विस इंस्टेंटली मिलेगा क्या? नहीं। बट अगर आप ऑनलाइन के थ्रू कुछ प्रोडक्ट खरीदते हो, कुछ गुड्स या फिर सर्विसेज खरीदते हो, तो चाहे उस वक्त लाखों लोग क्यों ना प्रोडक्ट खरीदें, वो आपको इंस्टेंटली सर्विस प्रोवाइड करता है। ओके, उसके साथ और क्या फीचर हमें प्रोवाइड करता है E-commerce? कि E-commerce हमें फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि हम हमारे होल वर्ल्ड में कहीं पे किसी भी जगह पे बैठ के जब चाहें तब हम क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हैं, प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। तो ये है डिफरेंट टाइप ऑफ फीचर्स जो कि E-commerce हमें क्या करता है, प्रोवाइड करता है। ओके, तो अभी देखते हैं what are the different elements of successful e commerce. एक सक्सेसफुल E-commerce का डिफरेंट टाइप ऑफ एलिमेंट क्या क्या है। मतलब एक E-commerce को जब हम सक्सेसफुल E-commerce बोलेंगे तो उसमें ऐसा क्या-क्या एलिमेंट या फिर क्या-क्या क्वालिटी होना चाहिए जिसको देख के हम बोल सकते हैं कि ये एक सक्सेसफुल E-commerce हम बोल सकते हैं। ओके, So first uh, element of a successful e-commerce is responsive design. Responsive design मतलब एक पर्टिकुलर E-commerce वेबसाइट में अगर हम कोई प्रोडक्ट के बारे में क्वेरी कर रहे हैं, कोई प्रोडक्ट के बारे में सर्च कर रहे हैं, तो वो हमें क्या करे, प्रॉपरली रिस्पॉन्स प्रोवाइड कर पाना चाहिए, उसका डिजाइनिंग ऐसा होना चाहिए, तब जाके हम उसको बोल सकते हैं कि वो एक सक्सेसफुल E-commerce है बोल के। उसके बाद another element of successful e-commerce is mobile and tablet compatibility. Means easily mobile and tablet में ओपन हो पाना चाहिए, मोबाइल एंड टेबलेट में इजीली एक्सेस हो पाना चाहिए, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा लोग मोबाइल एंड टेबलेट ही यूज करके क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन के थ्रू गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदते हैं। ओके, उसके बाद कोई भी E-commerce साइट अगर हम बनाते हैं तो उसका जो लोगो होता है, हर एक E-commerce साइट का एक लोगो होता है, जैसे कि फ्लिपकार्ट का होता है, अमेजन का होता है, ईबे का होता है, शॉपक्लूज का होता है। तो उसका जो लोगो है वो एक क्लियर लोगो होना चाहिए, सबको इजीली मतलब एक ट्रस्ट आना चाहिए कि हाँ ये एक ट्रस्टेबल साइट का लोगो लग रहा है। तो वैसा एक क्लियर लोगो होना जरूरी है हर एक सक्सेसफुल E-commerce वेबसाइट का। उसके साथ ऑफर एंड फ्री शिपिंग। एक E-commerce वेबसाइट, एक सक्सेसफुल E-commerce वेबसाइट तब हम बोलेंगे कि वो अगर time to time offer provide कर रहे हैं अपने कोर्सेज में, प्रोडक्ट्स में, और फ्री शिपिंग, फ्री डिलीवरी अगर प्रोवाइड भी कर रहा है बीच बीच में, तो वहाँ पे उसको बोल सकते हैं वो एक सक्सेसफुल E-commerce का एलिमेंट है बोल के। उसके बाद इजी नेविगेशन। इजी नेविगेशन मतलब एक पर्टिकुलर E-commerce वेबसाइट के अंदर अगर हम एक पर्टिकुलर पेज से और एक पर्टिकुलर पेज को इजीली मूव कर पा रहे हैं जब हम चाहें, जैसे हम चाहें, तो वहाँ पे वो भी एक तरह का एलिमेंट है सक्सेसफुल E-commerce का। देन प्रोडक्ट इमेज, हम कोई भी E-commerce साइट से कुछ भी प्रोडक्ट अगर खरीदते हैं तो कैसे खरीदते हैं, इमेज को देख के। तो अगर इमेज एक तरह का दिखाएगा, प्रोडक्ट एक तरह का आएगा, तो सेकेंड टाइम एक पर्टिकुलर कस्टमर वही सेम शॉपिंग साइट को और जाएगा क्या? नहीं जाएगा। बट जिस तरह का इमेज दिखा रहा है उसी तरह का ही अगर प्रोडक्ट हमारे पास आता है तो वो particular customer again and again वही शॉपिंग साइट को विजिट करेगा प्रोडक्ट को क्या करने के लिए, प्रोडक्ट को खरीदने के लिए। ओके, और क्या है सक्सेसफुल E-commerce का आ, मतलब एलिमेंट, सोशल मीडिया लिंक। वहाँ पे सोशल मीडिया के साथ लिंक होना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो कोई भी फ्लिपकार्ट या फिर अमेजन में प्रोडक्ट खरीदते हो तो वहाँ पे शेयर ऑप्शन होता है जिसके द्वारा आपका प्रोडक्ट का लिंक आप जिसके साथ चाहो उसके साथ क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। उसके साथ साथ और क्या होना चाहिए एलिमेंट एक सक्सेसफुल E-commerce का, इजी पेमेंट। इजीली पेमेंट करने का मेथड वहाँ पे हमें प्रोवाइड करना चाहिए। उसके साथ वहाँ पे ट्रस्ट मार्क सिंबल होना चाहिए। जैसे कि आप अगर फ्लिपकार्ट में कभी भी प्रोडक्ट खरीदे हो तो वहाँ पे आप कोई भी ब्रांड वाला, जैसे कि कोई भी हाई क्वालिटी प्रोडक्ट, मतलब जैसे कि हाई रेटेड वाला कोई प्रोडक्ट देखो तो वहाँ पे लिखा होता है फ्लिपकार्ट एश्योर्ड। ओके, ऐसे लिखा होता है फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट लिखा होगा और फ्लिपकार्ट लिख के वहाँ पे लिखा गया होगा फ्लिपकार्ट एश्योर्ड। ओके, तो फ्लिपकार्ट एश्योर्ड मतलब फ्लिपकार्ट की तरफ से एक ट्रस्ट मार्क सिंबल वो प्रोवाइड करता है कि ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट को एश्योर्ड मतलब इसका गारंटी कौन देता है, इसका गारंटी खुद फ्लिपकार्ट प्रोवाइड करता है। तो वैसे सारे प्रोडक्ट का तो एश्योर्ड या फिर मतलब ट्रस्ट मार्क नहीं प्रोवाइड करता फ्लिपकार्ट, कुछ कुछ प्रोडक्ट का जो मतलब वारंटी है, मतलब या फिर कुछ कुछ प्रोडक्ट का जो गारंटी है वो फ्लिपकार्ट अपने तरफ से भी प्रोडक्ट क्या करता है, प्रोवाइड करता है। उसके साथ साथ कोई भी शॉपिंग साइट से अगर आप कुछ प्रोडक्ट खरीदते हो तो वहां पे डिलीवरी या फिर रिटर्न इंफॉर्मेशन भी वो आपको प्रोवाइड अगर कर रहा है तो उस शॉपिंग साइट को हम एक सक्सेसफुल E-commerce साइट बोल के बोलेंगे। कि जैसे कि आप प्रोडक्ट ऑर्डर करते हो तो वो आपको डिलीवरी इंफॉर्मेशन दिखाता है कि कब डिलीवर होगा, कब शिपिंग हुआ, कब आपके हब सेंटर के पास आया है, कब आपके घर के पास के सेंटर के पास आया है। अगर आप प्रोडक्ट को रिटर्न कर रहे हो तो वो रिटर्न होके कब मनी आपको रिफंड होगा, वो सारा इंफॉर्मेशन भी अगर एक E-commerce आपको दिखा रहा है, एक E-commerce वेबसाइट आपको दिखा रहा है, तो वहां पे हम बोल सकते हैं कि वो E-commerce वेबसाइट एक सक्सेसफुल E-commerce वेबसाइट है बोल के। तो ओके, तो समझ आ गया कि E-commerce क्या है, E-commerce एंड E-business के बीच डिफरेंस क्या है, डिफरेंट एप्लीकेशंस ऑफ E-commerce क्या है, मतलब कहाँ कहाँ पे हम E-commerce को यूज करते हैं, what are the different features of e commerce, e commerce हमें क्या क्या फीचर, क्या क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, और एक सक्सेसफुल E-commerce का क्या क्या एलिमेंट होना जरूरी है, उस टॉपिक के बारे में अभी हमने डिस्कस किया। तो अभी हम डिस्कस करेंगे different types of E-commerce के बारे में, क्या है different type of e commerce. Okay okay तो on the basis of business model, business model के हिसाब से हम E-commerce को क्या कर सकते हैं, मेनली सेवन टाइप्स या फिर डिफरेंट टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो उनमें से मेन टाइप्स हैं ये seven types. First type is B to C e commerce. B to C मतलब B to C means business to consumer. Business to consumer लिख सकते हैं, बिजनेस टू कस्टमर भी लिख सकते हैं। Business to consumer e commerce हम किस तरह के E-commerce को बोलते हैं, जिस तरह के E-commerce में एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अपना प्रोडक्ट या अपने गुड्स या फिर सर्विसेज सेल करता है कंज्यूमर को, और कंज्यूमर ऑनलाइन के थ्रू अगर उस पर्टिकुलर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से प्रोडक्ट को खरीदता है तो वहां पे उस तरह के E-commerce को हम बोलेंगे B to C e commerce. Okay, तो जहां पे नंबर ऑफ ट्रांजेक्शंस बहुत ज्यादा होते हैं पर हर एक ट्रांजेक्शन का जो अमाउंट है वो कम होता है। ओके, जैसे कि एक बार में जरूरी नहीं है कि एक ही पर्सन सिर्फ प्रोडक्ट को खरीद रहा होगा या फिर उस शॉपिंग साइट को यूज कर रहा होगा। लाखों लाखों लोग, हजारों हजारों लोग क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर शॉपिंग साइट को यूज करते हैं और प्रोडक्ट को खरीद के ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स करते हैं। तो B to C e commerce क्या पता चला, जिस तरह के E-commerce में एक कंज्यूमर कोई भी एक पर्टिकुलर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से अगर ऑनलाइन के थ्रू प्रोडक्ट या फिर गुड्स या फिर सर्विसेज अगर खरीदता है, उस तरह के E-commerce को हम बोलते हैं B to C e commerce. Okay, then another type of e-commerce is B2B e-commerce. B2B means business to business. Okay, so business to business e commerce हम किस तरह के E-commerce को बोलेंगे? जिस तरह के E-commerce में हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो दो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस के बीच होता है, जहां पे कोई कंज्यूमर या फिर कस्टमर को पार्टिसिपेट करने के लिए अलाउ नहीं किया जाता, उस तरह के E-commerce को, उस तरह के E-commerce साइट को हम बोलते हैं B to B e commerce. Okay, तो B to B E-commerce में जब सपोज एक एग्जांपल लेते हैं, एक एचपी कंपनी है, एक इंटेल कंपनी है, तो इंटेल कंपनी को क्या करना है, अपने सारे प्रोसेसर्स को सेल करने हैं एचपी कंपनी को, और एचपी कंपनी क्या करेगा, सारे प्रोसेसर्स को खरीद के एक लार्ज अमाउंट क्या करेगा, ऑनलाइन के थ्रू ट्रांजैक्शन करेगा इंटेल कंपनी को। तो यहाँ पे जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस के बीच ऑनलाइन के थ्रू जो मनी ट्रांजैक्शन हो रहा है, ऑनलाइन, अ, सेलिंग एंड बाइंग जो हो रहा है, उस तरह के E-commerce को हम बोलेंगे B to B e commerce. उसके बाद आते हैं C to B e commerce. किस तरह के E-commerce को हम C to B e commerce बोलते हैं? जिस तरह के E-commerce में एक कंज्यूमर पहले अप्रोच करता है या फिर रिक्वेस्ट करता है एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को उससे सर्विस पाने के लिए, उस तरह के E-commerce को हम बोलते हैं C to B e commerce. जैसे कि एग्जांपल लेते हैं एक बैंक का, कि एक कंज्यूमर को सपोज लोन चाहिए एक पर्टिकुलर बैंक से, ओके, तो एक बैंक का वेबसाइट है, वो क्या करेगा, ऑनलाइन के थ्रू एक बैंक के वेबसाइट को रिक्वेस्ट करेगा कि मुझे लोन चाहिए बोल के। तो वो बैंक वेब, बैंक के वेबसाइट के थ्रू क्या करेगा, वो पर्टिकुलर बैंक देखेगा कि कस्टमर को जिस तरह का लोन चाहिए वो उसी हिसाब से उनको, उसको क्या करेगा, उतना रुपया ऑनलाइन के थ्रू ट्रांजैक्शन करेगा। तो यहाँ पे ये एक कैसा E-commerce हुआ, जहां पे पहले एक कंज्यूमर ने रिक्वेस्ट किया एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को, उसके बाद वो पर्टिकुलर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ने मनी ट्रांजैक्शन किया कंज्यूमर को। तो यहाँ पे जिस तरह का E-commerce हुआ उस तरह के E-commerce को हम बोलेंगे consumer to business e commerce. उसके बाद आते हैं और एक तरह के E-commerce के बारे में, जिस E-commerce का नाम है C to C e commerce. तो किस तरह के E-commerce को हम C to C e commerce बोलेंगे? C to C means consumer to consumer. Okay, क्या है सी टू सी का मीन्स? सी टू सी का मतलब है कंज्यूमर टू कंज्यूमर, मतलब एक कंज्यूमर, जैसे कि मैं एक कंज्यूमर हूं और आप एक कंज्यूमर हो, तो मैं एक प्रोडक्ट को यूज कर रहा हूं, मेरे यूज प्रोडक्ट को मैं क्या करना चाहता हूं और एक कंज्यूमर को सेल करना चाहता हूं। तो ऑनलाइन के थ्रू अगर ऐसे कोई शॉपिंग साइट्स हैं, ऐसे कोई साइट्स हैं, ऐसे कोई E-commerce वेबसाइट्स हैं जिसके थ्रू अगर हम हमारे यूज्ड प्रोडक्ट को और एक कस्टमर को सेल कर सकते हैं, तो उस तरह के E-commerce को हम बोलेंगे C to C e commerce. जिस तरह के E-commerce में एक कस्टमर और एक कस्टमर को अपने यूज्ड प्रोडक्ट को सेल कर सकता है, उस तरह के E-commerce को हम बोलेंगे C to C e commerce. Okay, उसके बाद आते हैं और एक तरह के E-commerce के बारे में, जिस E-commerce का नाम है B to G e commerce. Okay, so किस तरह के E-commerce को हम B to G e commerce बोलेंगे? B to G means business to government. Okay, business to government. तो अगर एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट का कुछ सर्विस पाने के लिए अगर गवर्नमेंट को अप्रोच करता है और अप्रोच करने के बाद गवर्नमेंट अगर उसको ऑनलाइन के थ्रू सर्विस प्रोवाइड करता है, उस तरह के E-commerce को हम बोलेंगे B to G E commerce. जैसे कि एग्जांपल हम क्या ले सकते हैं, जैसे कि सपोज कोई एक इंस्टीट्यूशन ओपन कर रहा है, कोई एक कॉलेज खोल रहा है या फिर कोई एक हॉस्पिटल ओपन कर रहा है, तो उसको गवर्नमेंट से परमिशन चाहिए। तो वो क्या करेगा, ऑनलाइन के थ्रू गवर्नमेंट के वेबसाइट के थ्रू गवर्नमेंट को अपने एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करके सबमिट करेगा। सबमिट करने के बाद गवर्नमेंट क्या करेगा, चेक करेगा, वेरीफाई करेगा कि जो फॉर्म उसने सबमिट किया है वो सही है या नहीं। वेरीफाई करने के बाद गवर्नमेंट क्या करेगा, उसको अलाउ करेगा ऑनलाइन के थ्रू उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को, और, और अलाउ करने के बाद वो ऑर्गेनाइजेशन अपना क्या कर सकता है, अपना बिजनेस शुरू कर सकता है। तो यहाँ पे एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट से अप्रोच, मतलब गवर्नमेंट से सर्विस पाने के लिए जो अप्रोच करता है ऑनलाइन के थ्रू, उस तरह के E-commerce को हम क्या बोलते हैं, B to G E commerce. उसके बाद आते हैं और एक तरह के E-commerce के बारे में, जिस E-commerce का नाम है G to B e commerce. G to B e commerce means government to business e commerce, जहां पे गवर्नमेंट क्या करता है, अप्रोच करता है multiple number of business organisation को गवर्नमेंट के सर्विसेज को क्या करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए। मतलब जैसे कि सपोज कोई एक रास्ते का काम करना है, ब्रिज का काम करना है, तो गवर्नमेंट क्या करता है, टेंडर पास करता है और उसी टेंडर को ऑनलाइन के थ्रू छोड़ता है, जिसके द्वारा जिन जिन कॉन्ट्रैक्टर को उसी टेंडर को लेना है तो वहां पे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे गवर्नमेंट वेबसाइट के थ्रू। फिर गवर्नमेंट देखेगा कि जितने भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस वहां पे टेंडर के लिए अप्लाई किए हैं उनमें से कौन सा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन हमें कम प्रॉफिट लेके अच्छा काम करके प्रोवाइड करेगा। तो गवर्नमेंट वहां पे क्या करेगा, उसी पर्टिकुलर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को टेंडर प्रोवाइड करेगा और टेंडर प्रोवाइड करेगा जो ऑनलाइन के थ्रू, वहां पे उस तरह के E-commerce को हम बोल सकते हैं G to B e commerce. उसके बाद आते हैं और एक तरह के E-commerce के बारे में जिसका नाम है G to C e commerce. G to C means government to citizen. तो गवर्नमेंट अगर अपना कोई भी सर्विस, कोई भी नया स्कीम अगर निकलता है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन अगर सिटीजन के पास वो वेबसाइट के थ्रू पहुंचा रहा है, तो उस तरह के E-commerce को हम बोलेंगे G to C e commerce. So G to C e commerce का मेन मोटिव क्या है, इस तरह के E-commerce वेबसाइट को निकालने का मेन मोटिव यह है कि सिटीजन के पास गवर्नमेंट के सारे स्कीम, सारे सर्विसेज के बारे में इंफॉर्मेशन प्रॉपरली कम टाइम में पहुंच सके, ताकि कोई भी सिटीजन अ, मतलब वंचित ना रहे या फिर कोई भी सिटीजन को मतलब ऐसा कोई सिटीजन ना हो जिसको पता ना चले गवर्नमेंट के द्वारा कोई भी स्कीम अगर निकलता है तो। ओके, तो जैसे कि आधार कार्ड निकला था तो आधार कार्ड सबके पास कम टाइम में पहुंचाना पॉसिबल नहीं था, तो गवर्नमेंट ने क्या किया, अपना एक वेबसाइट डेवलप किया जिस वेबसाइट का नाम है U I D A I. Okay, जिस वेबसाइट के थ्रू कोई भी सिटीजन क्या कर सकता है, अपने आधार कार्ड को वहां से डाउनलोड कर सकता है। अपने आधार कार्ड में कुछ भी चेंजेस करना चाहता है उसी पर्टिकुलर साइट से क्या कर सकता है, अपने आधार कार्ड में जो भी चेंजेस करना चाहता है इजीली चेंजेस कर सकता है। ये फैसिलिटी सिटीजन को प्रोवाइड कौन कर रहा है? गवर्नमेंट। तो जिस E-commerce वेबसाइट के थ्रू गवर्नमेंट अपने इस तरह के सर्विसेज को सिटीजन को प्रोवाइड कर रहा है, उस तरह के E-commerce साइट को हम बोलते हैं G to C e commerce site. Okay, तो पता चला क्या है different type of e commerce. तो अभी आते हैं और एक तरह के टॉपिक के बारे में। अभी हम डिस्कस करेंगे what are the different advantages of e business and what are the different advantages of e commerce. Okay, तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे what are the different advantages of e business. तो एक E-business में, ऑनलाइन बिजनेस में और दो अलग-अलग तरह के पर्सन्स होते हैं। एक तरह के पर्सन्स होते हैं जो कि प्रोडक्ट को सेल करते हैं, जिनको हम बोलते हैं वेंडर्स। ओके, और एक ग्रुप ऑफ पीपल्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं कंज्यूमर्स और कस्टमर्स, जो कि प्रोडक्ट को खरीदते हैं। ओके, तो पहले हम देखेंगे कि वेंडर्स को क्या-क्या प्रॉफिट मिलता है, वेंडर्स का क्या-क्या एडवांटेज होता है, और उसके बाद हम फिर देखेंगे कि कंज्यूमर्स का क्या-क्या एडवांटेज होता है। पहले हम देखते हैं वेंडर का क्या-क्या एडवांटेज होता है। सो वेंडर क्या कर सकता है, होल वर्ल्ड में जितने भी कस्टमर्स हैं सारे कस्टमर के साथ इजीली कनेक्ट हो सकता है, अपने प्रोडक्ट को होल वर्ल्ड में जब जहां चाहे वहां सेल कर सकता है। ये फर्स्ट एडवांटेज है वेंडर के लिए। सेकेंड एडवांटेज ये है कि वेंडर इजीली ट्रैक कर सकता है एक पर्टिकुलर कस्टमर के प्रेफरेंस को, चॉइसेस को, जिसके द्वारा वही सेम कस्टमर सेकेंड टाइम जब उसी पर्टिकुलर शॉपिंग साइट को या फिर E-commerce साइट को विजिट करेगा तो वो क्या करेगा, उसी तरह के प्रोडक्ट को ज्यादा से ज्यादा कस्टमर को शो करेगा। ओके, तो ये तो रहा कि वेंडर के साइड में कैसे कैसे तरह से एडवांटेजेस हो सकते हैं। तो जिसके वजह से और क्या एडवांटेज हो सकता है वेंडर को, कि अगर कोई ऑनलाइन बिजनेस कर रहा है, E-business कर रहा है, तो अगर मैं नॉर्मल बिजनेस कर रहा हूं, अगर मुझे हंड्रेड कंट्रीज को कवर करने हैं तो मुझे हंड्रेड कंट्रीज में अलग-अलग से बिल्डिंग बनाने पड़ेंगे, अलग-अलग से एम्प्लॉइज बहुत सारे रखने पड़ेंगे। बट अगर मैं ऑनलाइन बिजनेस कर रहा हूं तो मुझे हंड्रेड अलग-अलग बिल्डिंग्स बनाने की कोई जरूरत नहीं है। एक ही बिल्डिंग बना सकते हैं, एक ही हेडक्वार्टर्स बना सकते हैं, वहीं से ही एम्प्लॉइज को रख के हम क्या कर सकते हैं, हमारे बिजनेस को होल वर्ल्ड में कंट्रोल कर सकते हैं या फिर मैनेज कर सकते हैं। जिसके द्वारा क्या होगा कि हमारा प्रोडक्ट ज्यादा से ज्यादा सेल होगा नॉर्मल बिजनेस के कंपैरिजन में, मतलब प्रॉफिट ज्यादा हुआ, और उसके साथ साथ एम्प्लॉय भी हमें ज्यादा रखना नहीं पड़ेगा as compare to normal business, जिसके वजह से हमारा सेविंग भी हो गया, मतलब सेविंग भी हो गया और प्रॉफिट भी ज्यादा हो गया, मतलब डबल फायदा। ऑनलाइन बिजनेस के थ्रू एक वेंडर को डबल प्रॉफिट हो जाता है क्योंकि उसका ज्यादा प्रोडक्ट सेल भी होता है और कम एम्प्लॉय भी उसको रखना पड़ता है। ओके, अभी देखते हैं कि कंज्यूमर को क्या बेनिफिट मिलता है E-business के थ्रू। घर बैठे जब चाहे, जैसा चाहे, जैसे सिचुएशन में चाहे वैसे सिचुएशन में रह के एक कस्टमर प्रोडक्ट को अपने घर पे बैठे खरीद सकता है। और एक कोई एक दुकान में अगर आप जाते हो तो वहां पे लिमिटेड नंबर ऑफ प्रोडक्ट होगा, बट E-business के थ्रू आप काउंटलेस प्रोडक्ट घर बैठे देख सकते हो। जिस तरह का प्रोडक्ट चाहो उसी तरह का प्रोडक्ट आप सर्च करके देख सकते हो। एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के प्राइस को आप अलग-अलग E-business साइट से कंपेयर करके जहां पे बेस्ट प्राइस में बेस्ट प्रोडक्ट मिल रहा होगा वहां से आप खरीद सकते हो।
आपको प्रोडक्ट खरीदने के लिए बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हो। ऐसे different type of advantages consumer को मिलता है E-business के द्वारा। ओके, अभी आते हैं एडवांटेजेस ऑफ़ E-commerce के बारे में। E-commerce के द्वारा क्या क्या एडवांटेज मिलता है कंज्यूमर्स को? E-commerce के द्वारा कंज्यूमर घर बैठे प्रोडक्ट को जब चाहे तब खरीद सकता है। घर बैठे जिस तरह का बुक्स खरीदना चाहता है उसी तरह का बुक्स खरीद सकता है, जिस तरह का प्रोडक्ट खरीदना चाहता है उसी तरह का प्रोडक्ट खरीद सकता है। उसको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, जिसके वजह से ट्रैफ़िक भी ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि लोग क्या करते हैं, कोई भी छोटा सा प्रोडक्ट खरीदना है, कोई भी बड़ा सा प्रोडक्ट खरीदना है, वो क्या करता है, गाड़ी पकड़ के जाता है। तो अगर घर बैठे ही प्रोडक्ट को ऑर्डर करे तो उसको और बार बार जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ एक ही डिलीवरी बॉय होगा जो कि घर घर जाके प्रोडक्ट को देते आ जाएगा, जिसकी वजह से ट्रैफ़िक कम होगा। ट्रैफ़िक कम होने से गाड़ी कम चलेगा, गाड़ी कम चलने से पॉल्यूशन भी कम होंगे। ओके, और क्या एडवांटेजेस हो सकते हैं E-commerce साइट के थ्रू? E-commerce साइट के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, कोई एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को हम कंपेयर करके बेस्ट प्रोडक्ट बेस्ट प्राइस में क्या कर सकते हैं, इजीली पा सकते हैं। और क्या एडवांटेज मिल सकता है, कोई भी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में अगर हम इंक्वायरी करना चाहते हैं, कोई एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में अगर हम जानना चाहते हैं, तो इंस्टेंटली फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन वाला मेथड यूज करके हम कोई भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन इजीली पा सकते हैं। ओके, और फास्टर एक्सेस और फास्टर स्पीड में वो हमें सर्विस भी प्रोवाइड करता है कोई एक E-commerce वेबसाइट नॉर्मल कोई भी एक दुकान के कंपैरिजन में। और एक पर्टिकुलर E-commerce वेबसाइट हमें different type of options provide करता है कोई भी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेके, जिसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट को कंपेयर करके जो प्रोडक्ट हमें बेस्ट लगे वो प्रोडक्ट को इजीली हम क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन के थ्रू खरीद सकते हैं। तो पता चला क्या है different type of advantages of e commerce and what are the different type of advantages of e business. तो अभी आते हैं different type of e business website के बारे में और उसके कुछ सेलिएंट और इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में। ओके, सो पहले हम देखते हैं इंडिया के कुछ पॉपुलर, इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा पॉपुलर, सबसे ज्यादा यूज होने वाला कुछ E-commerce या फिर कुछ E-business वेबसाइट के बारे में। First type of e business website is government e market place. So government e market place central government का एक इनिशिएटिव E-business वेबसाइट है। इस तरह का E-business वेबसाइट बनाने का गवर्नमेंट का मेन मोटिव ये है कि ऑनलाइन के through manufacturer, wholesaler, retailer, customer सब एक प्लेटफॉर्म में एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो सके और कनेक्ट होके जो जिससे डायरेक्टली प्रोडक्ट को खरीदना चाहता है, जो जिसको डायरेक्टली प्रोडक्ट बेचना चाहता है, बेच सके। ओके, उसके बाद आते हैं दूसरा ओमफेड। ओमफेड के बारे में हर कोई सुने होंगे। ओमफेड उड़ीसा का एक जैसे कि एक बिजनेस शॉपिंग साइट है, एक बिजनेस साइट है जो कि डेयरी प्रोडक्ट मतलब मिल्क रिलेटेड प्रोडक्ट्स को सेल करता है। तो ऑनलाइन के थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं, ओमफेड कंपनी से हम उनके different type of dairy product या फिर मिल्क रिलेटेड प्रोडक्ट को क्या कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। उसके बाद आते हैं और एक तरह के इंडिया का पॉपुलर साइट जो है फिशफेड। फिशफेड मतलब ये एक चिलिका का साइट है जहां पे फ़िश या फिर फ़िश रिलेटेड जितने भी सारे प्रोडक्ट्स हैं, वो ऑनलाइन के थ्रू हमें सेल करता है ये पर्टिकुलर साइट। उसके बाद आते हैं ओएफडीसी। ये हमारा ओडिशा स्टेट का गवर्नमेंट का, ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट का एक डिपार्टमेंट है, Odisha forest department corporation, Odisha का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है। तो ओडिशा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा डेवलप किया गया एक शॉपिंग साइट है। ओके, जिस शॉपिंग साइट का नाम क्या है? जिस शॉपिंग साइट का नाम है मेनली, ये शॉपिंग साइट मेनली डिज़ाइन क्यों किया गया है? ये शॉपिंग साइट मेनली डिज़ाइन किया गया है ताकि ओडिशा के जितने भी फॉरेस्ट एरियाज़ हैं उनका पॉपुलैरिटी बढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उन मतलब फॉरेस्ट एरिया को विज़िट करने आए, जिसके वजह से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाया जा सके ओडिशा स्टेट के लिए। तो जो शॉपिंग साइट या फिर जो मतलब हमारा ओएफडीसी ओडिशा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया जो E-commerce साइट या फिर E-business साइट है, उसका नाम क्या है? www.ecotourismodisha.com, जिसके थ्रू क्या कर सकते हैं हम ओडिशा के जितने भी टूरिज्म प्लेसेस हैं सारे टूरिज्म प्लेसेस को देख सकते हैं और जिस भी टूरिज्म प्लेस को हम घूमने जाना चाहते हैं इजीली घूम के जा घूमने जा सकते हैं। और इंडिया ओडिशा में क्या होगा, जितने ज्यादा से ज्यादा लोग वहां पे घूमने जाएंगे उतना ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट ओडिशा गवर्नमेंट को मिलने वाला है। ओके, उसके बाद ओडिशा गवर्नमेंट का और एक डिपार्टमेंट है, department of handloom textile and handicraft, जहां पे इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का काम है कि गांव में, जैसे कि गांव के एरिया में जितने भी हाथ से बनाए गया प्रोडक्ट का डिमांड धीरे धीरे कम होते गया है, क्योंकि लोग ज्यादातर टाउन में आके रहते हैं, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट वो टाउन के आर्टिफिशियल प्रोडक्ट को खरीदते हैं, नेचुरल प्रोडक्ट को नहीं खरीदते, क्योंकि गांव के पास शहर के लोगों को पहुंचने के लिए टाइम नहीं है। तो वहां पे ओडिशा का जो department of handloom textile and handicraft है, वो डिपार्टमेंट ने एक प्लान किया या फिर एक इनिशिएटिव लिया कि हम ऐसे करते हैं ऑनलाइन के थ्रू हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट को सेल करते हैं। ओके, तो उसके लिए उन्होंने बनाया एक साइट, जिस साइट का नाम क्या है, जिस साइट का नाम है बोयोनिका डॉट कॉम। जिस साइट का नाम आप नॉर्मली सुने होंगे, जहां पे ज्यादातर संबलपुरी साड़ी या फिर संबलपुरी रिलेटेड प्रोडक्ट को, हैंडीक्राफ्ट रिलेटेड प्रोडक्ट को क्या किया जाता है, सेल किया जाता है। तो ये है इंडिया का कुछ पॉपुलर साइट्स, जिन साइट्स को हम मेनली यूज करते हैं ऑनलाइन के थ्रू प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, प्रोडक्ट को खरीदने के लिए। उसके बाद आते हैं होल वर्ल्ड में पॉपुलर होने वाला कुछ ऐसे शॉपिंग साइट के बारे में कि किस तरह के शॉपिंग साइट्स हमारे होल वर्ल्ड में क्यों फेमस हैं, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। ओके, जैसे कि अमेजन डॉट इन, तो अमेजन एक वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट पॉपुलर शॉपिंग साइट है, याद रखना शॉर्ट क्वेश्चन के लिए आता है, और जो कि इंडिया में भी अभी-अभी अपना प्रोडक्ट सेल करना शुरू कर चुका है। उसके बाद आते हैं फ्लिपकार्ट, एक ऐसा शॉपिंग साइट है जो कि इंडिया का सबसे लार्जेस्ट E-commerce साइट है, जो कि इंडिया में सबसे ज्यादा अपना प्रोडक्ट ऑनलाइन के थ्रू सेल करता है। उसके बाद आते हैं स्नैपडील। स्नैपडील एक ऐसा शॉपिंग साइट है जो कि आ, मतलब अगर हम ट्रैवलिंग रिलेटेड कुछ टिकट बुकिंग करना चाहते हैं, होटल या फिर रेस्टोरेंट के लिए टिकट बुकिंग करना चाहते हैं, होटल या फिर रेस्टोरेंट के लिए बुकिंग करना चाहते हैं, तो वहां पे वो तरह का फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है स्नैपडील।
पेटीएम एक ऐसा शॉपिंग, एक ऐसा साइट है जो कि फर्स्ट मार्केट में आया था मोबाइल रिचार्ज या फिर बिल पेमेंट के लिए। अभी वो डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोडक्ट भी ऑनलाइन के थ्रू सेल करने लगा है। ईबे एक ऐसा साइट है जो कि Indian version of shopping site है, मतलब जो यूज्ड प्रोडक्ट के साथ साथ न्यू प्रोडक्ट भी ऑनलाइन के थ्रू होल वर्ल्ड में सेल करता है। मिंत्रा एक ऐसा शॉपिंग साइट है जो कि हमारे general day to day life में लाइफस्टाइल्स मतलब फैशन रिलेटेड प्रोडक्ट को सेल करता है, मतलब कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट सेल नहीं करता, कोई खाने पीने का चीज सेल नहीं करता, सिर्फ फैशन रिलेटेड प्रोडक्ट ही सेल करता है, मतलब स्टाइलिश कपड़े, स्टाइलिश शूज, ऐसे different type of stylish related fashion related product को ही सेल करता है मिंत्रा। ओके, तो ये सारे याद रखना, शॉर्ट क्वेश्चंस में आ सकते हैं। शॉपक्लूज फेमस है क्यों? हेवीली डिस्काउंटेड ऑफर हमें प्रोवाइड करने के लिए शॉपक्लूज फेमस है। होमशॉप 18 फेमस है, ये एक ऐसा शॉपिंग साइट है जो कि 24/7 उसका एक चैनल है जहां पे वो एडवर्टाइजमेंट करता रहता है अपने प्रोडक्ट का। और ये एक ऐसा शॉपिंग साइट है जो कि बेस्ट शॉपिंग साइट के हिसाब से अवार्ड पाया था 2008 में। उसके बाद shopping dot India Times dot com ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये एक शॉपिंग साइट है जो कि normally different type of product को ऑनलाइन के थ्रू सेल करता है। नेपटॉल एक ऐसा शॉपिंग साइट है जो कि सबसे ओल्डेस्ट शॉपिंग साइट है जो कि सब अपना प्रोडक्ट सबसे ज्यादा से ज्यादा क्या कर रहा है, अभी तक भी सेल कर रहा है। सबसे ओल्डेस्ट शॉपिंग साइट कौन सा है, अगर शॉर्ट क्वेश्चन आता है तो वो है नेपटॉल। ओके, तो अभी हम, हम आते हैं और एक टॉपिक के बारे में जिस टॉपिक का नाम है social impact of e business. E business का हमारे सोसाइटी के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो E-business का हमारे सोसाइटी के ऊपर पॉजिटिव इंपैक्ट के साथ साथ नेगेटिव इंपैक्ट भी है। तो पॉजिटिव इंपैक्ट क्या है? ज्यादा से ज्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट है, कम से कम नेगेटिव इंपैक्ट है। पॉजिटिव इंपैक्ट ये है कि घर बैठे प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। उसके साथ साथ और क्या पॉजिटिव इंपैक्ट है कि हम प्रोडक्ट को कंपेयर करके बेस्ट प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, काउंटलेस प्रोडक्ट घर बैठे देख सकते हैं। ओके, कोई भी प्रोडक्ट खरीदने के लिए हमें बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है। तो ये different type of positive impact है सोसाइटी में E-business के द्वारा। नेगेटिव इंपैक्ट ये है कि ऑनलाइन फ्रॉड, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते वक्त फ्रॉड होने की चांसेस है। ज्यादा से ज्यादा लोग हमें ऑनलाइन के थ्रू झूठ बोल के फ्रॉड करके हमसे पैसे ले लेते हैं। और ये एक नेगेटिव इंपैक्ट है कि जो लोग ऐसे E-business ऑर्गेनाइजेशंस में काम करते हैं, शॉपिंग साइट्स में काम करते हैं, उनका काम है कि ज्यादा से ज्यादा वो एडवर्टाइज करें अपने शॉपिंग साइट का ऑनलाइन के थ्रू। तो वो सोशल मीडिया के थ्रू क्या करेंगे, एडवर्टाइजमेंट करेंगे, तो जिसके द्वारा उनका सोशल मीडिया के साथ ज्यादा से ज्यादा अटैचमेंट हो जाता है, जिसके वजह से उनको क्या करना पड़ता है, वो ज्यादा से ज्यादा जबकि सोशल मीडिया में अटैचमेंट हो जाता है उनका, तो धीरे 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 वो लेथार्जिक हो जाते हैं, लेजी, लेजीनेस उनमें आ जाता है, जिसके वजह से वो जितना काम पहले कर पाते थे उतना काम बाद में अभी नहीं कर पाते। तो ये है कुछ सोसाइटी में इंपैक्ट E-business का।
अभी आते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है challenges in e business. E business में क्या क्या चैलेंजेस हमें फेस करना पड़ता है? Educational challenges, behaviour challenges, legal challenges, okay, ऐसे डिफरेंट टाइप ऑफ चैलेंजेस हमें फेस करने पड़ते हैं E-business में। इंडिया में हमें किस तरह का चैलेंजेस फेस करना पड़ता है? इंडिया में जबकि हम जानते हैं हमारा जो इंडिया में इंटरनेट का बैंडविड्थ है, इंटरनेट का ट्रांसमिशन स्पीड जो है वो बहुत ही स्लो है और ऐसे बहुत सारे एरियाज हैं जहां पे इंटरनेट सर्विस अभी तक भी नहीं पहुंच पाया है। तो जिसके वजह से अगर कोई एक कस्टमर प्रोडक्ट को खरीदता है, ऑनलाइन के थ्रू ट्रांजेक्शन करने की कोशिश करता है, इंटरनेट स्लो होने की वजह से अगर उसका ट्रांजेक्शन फेल हो जाता है तो सेकंड टाइम वो और इंटरेस्ट ही नहीं लेता कि ऑनलाइन ट्रांजेक्शन वो करे, क्योंकि उसके मन में एक डर आ जाता है। तो जिसकी वजह से E-business ऑर्गेनाइजेशन को एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी प्रोवाइड करना पड़ता है जिसको हम बोलते हैं सीओडी, कैश ऑन डिलीवरी। तो अगर एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन हमें कैश ऑन डिलीवरी वाला फैसिलिटी प्रोवाइड करता है तो ये एक E-business ऑर्गेनाइजेशन के लिए चैलेंज है, एक प्रॉब्लम है कि अगर कस्टमर प्रोडक्ट ऑर्डर कर दे, उसके पास प्रोडक्ट चला जाए, फिर बाद में बोलेगा कि मैंने तो प्रोडक्ट ऑर्डर ही नहीं किया है, तो वहां पे जो इतना दूर ट्रांजेक्शन करके वो प्रोडक्ट को लाया, तो ट्रांसपोर्ट करके जो प्रोडक्ट को लाया उसके लिए जो खर्चा होता है वो ज्यादा प्रेशर किसके ऊपर पड़ता है? E-business ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर। तो ये एक तरह का चैलेंज फेस करना पड़ता है इंडिया में E-business ऑर्गेनाइजेशन को। सेकंड प्रॉब्लम ये फेस करना पड़ता है कि इंडिया में मोबाइल यूजर्स तो बहुत हैं, बट फीचर फोन्स मतलब वो छोटे छोटे कीपैड कीपैड फोन्स यूजर्स बहुत ज्यादा हैं, स्मार्टफोन यूजर्स बहुत कम है। बट आजकल धीरे धीरे स्मार्टफोन यूजर्स बढ़ने लगे हैं, बट अभी तक भी स्मार्टफोन के कंपैरिजन में फीचर फोन यूजर्स बहुत ज्यादा हैं, जिसकी वजह से फीचर फोन के थ्रू कोई भी ऑनलाइन के थ्रू प्रोडक्ट को सेल नहीं कर सकता, तो जिसके प्रोडक्ट को खरीद भी नहीं सकता, तो जिसके वजह से ज्यादा से ज्यादा लोग E-business ऑर्गेनाइजेशन को E-business ऑर्गेनाइजेशन से ऑनलाइन के थ्रू प्रोडक्ट नहीं खरीद सकते। ये है सेकंड चैलेंज एक E-business ऑर्गेनाइजेशन का इंडिया में। थर्ड प्रॉब्लम क्या है कि E-business ऑर्गेनाइजेशन से एवरीडे इंडिया में बहुत सारे न्यू कस्टमर्स आ रहे हैं, न्यू बायर्स आ रहे हैं, जो कि नए नए first first time E-business organisation को आके ऑनलाइन के थ्रू प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। तो वहां पे ऐसा हो सकता है कि फर्स्ट टाइम जब प्रोडक्ट खरीद रहे हैं तो उनका एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा होगा, बट एक्सपेक्टेशन जिस हिसाब से होगा अगर प्रोडक्ट उसी हिसाब से नहीं आता, या फिर फर्स्ट टाइम जबकि बाय कर रहे हैं उनको प्रॉपरली पता नहीं है उनका शर्ट का साइज क्या है, शूज का साइज क्या है, बड़ा साइज का शूज आ सकता है, छोटा साइज का शूज आ सकता है, बड़ा साइज का कपड़ा आ सकता है, छोटा साइज का कपड़ा आ सकता है। तो वहां पे क्या होता है कि वो लोग फर्स्ट टाइम जबकि प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं उनको प्रॉपरली आइडिया उसके बारे में नहीं होता, तो प्रोडक्ट रिटर्न करने की चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं फर्स्ट टाइम बायर्स की तरफ से। तो इस तरह के प्रॉब्लम को भी फेस करने पड़ते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ चैलेंजेस को फेस करने पड़ते हैं E-business ऑर्गेनाइजेशन को। तो ये है डिफरेंट टाइप ऑफ चैलेंजेस जो कि एक E-business ऑर्गेनाइजेशन को इंडिया में फेस करना पड़ता है। तो आज के क्लास में हमने डिस्कस किया IT applications के वो सारे टॉपिक्स के बारे में, जो सारे टॉपिक्स में से इस बार हमारे 2020-21 सेशन में सीएचएसई बोर्ड एग्जाम में IT के क्या आ सकते हैं, क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर चैप्टर का एक लॉन्ग क्वेश्चन कंफर्म है, Maximum to maximum 95 percent chances है एक क्वेश्चन आ सकता है, वो क्वेश्चन है types of e commerce okay B to B B to C e commerce ये एक लॉन्ग क्वेश्चन गारंटी है बोर्ड एग्ज़ाम में, जैसे भी करके 90 टू 95 परसेंट चांसेस है, आ सकता है। तो उस पर्टिकुलर लॉन्ग क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए और बाकी टॉपिक्स को भी ओवरलुक कीजिए, क्योंकि इस चैप्टर से टू मार्क्स का क्वेश्चन भी एटलीस्ट वन आ जाएगा। तो फाइव मार्क का एक लॉन्ग क्वेश्चन पक्का आ जाएगा। टू मार्क्स का क्वेश्चन भी एटलीस्ट वन आ जाएगा। तो जितने टॉपिक अभी हमने डिस्कस डिस्कस किया उसी के अंदर से ही सेवन मार्क और शॉर्ट क्वेश्चंस एटलीस्ट दो से तीन आ सकते हैं। ओके तो दस मार्क हो गया, यहाँ से एक्सपांड भी कुछ आ सकते हैं। तो मिनिमम 12 टू 13 मार्क्स इस पर्टिकुलर चैप्टर से एग्ज़ाम में आ सकता है। इसीलिए इस पर्टिकुलर चैप्टर को भी आप हल्के से मत लीजिए, इस पर्टिकुलर चैप्टर को भी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए जितना टॉपिक अभी हमने डिस्कस किया। ओके सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ चैप्टर्स के बारे में और कुछ टॉपिक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.